नमस्कार आप सुन रेडियो हुं दोस्तान और मैं हूँ आपके साथ पारिजात धर्म गंगा में आज है बात पित्रिपक्ष की दस से तमबर याने कल से शुरू हो गया है पित्रिपक्ष सोला तीनों तक चलने वाला है बिलकुल बताने की जुरुत नहीं आप सभी जानते है की पित्रिपक्ष के दोरान आपके पित्र रियाने की आपके पूरू अज आपके घर पधारते हैं और आप से जल्दान पिंड़दान तरपर्ण और शाथ की आप एक्षा करते हैं जो भी आपको करना है करनी है जो आपको बनता है जो आप कर सकते हैं अवश्र कीजिए क्य कि इस से आपके परीवार की प्रगति गतिमान होगी और चुकि आप उनको देख नहीं पाते पर हर शाथ पक्ष में आपके पितर आपके दरौजे पर आपके घर आते हैं आप उन्हें असल तुष्ट करके भेशते हैं पानी पिलाए उन्हें भेशते हैं बिना उनका शाथ किये तरपड किये बिना भेशते हैं तो वो दुखी हो जाते हैं और उनका दुखी होना ही श्राप बनकर लगता है परिवार की प्रगती रुख जाती है तो यह डराने की बात नहीं है आपके अपनी आस्ता है आप चाहे हम लोग पित्रों का पक्ष शाद और तरपन करते हैं और ऐसा माना जाता है कि हमारे ऐसा करने से वो प्रसंद हो जाते हैं और हमारे परिवार की प्रगती और अधिक तीवरत्तर हो जाती है यानि कि हम और ज्यादा प्रमोटेट हो जाते हैं अपने व्यावसाय में अपने कार परक्ष्य शुरूरू होते है छह activating पक्र्चे सितम्बर तक इसादर परक्ष्य चलेंगrockेp हो दो होते है लेकिन इस बार बहुत खास होने वाला है पितर परक्ष्य क्यों कूए लेकि इस बार पितर प्रक्ष्य 2015 Mexous 15 का होने वाला है हमेशाavalばदा दिन को होता है विशैश सयोंग कई वर्षों के बाद बना है जोतिश के अनुसार ऐसा सयोंग सोलह साल बाद आया है इसलिए इसको सोलह शादभी केते हैं जैसे सोलह सुनवार्ट वाली बात कही जाती ना उसी तरह से 16 शाद भीर को कहते हैं, 16 दिन के श्राद, 16 शाद, 25 से सरो पित्री आमावस्या के साथ ही पित्री पक्ष पूर्ण होंगे, समाप्त होंगे इस वर्ष के, पित्री पक्ष के दोरान, हम पित्रों को शाद करते हैं, उनका तरपन करते हैं, और पित्रों को शाद करने से वो प्रसंद नोकर हमें आशिरवात देते हो आशिरवात से हमारे परिवार की सुख समृति बढ़ती है और पित्री दोश, काल, सरप्रदोख, देशी समस्याएं जो होती है जो के हमारी प्रगति को रोकती ये भी समाप्त होती है इसलिए सवसर को मानना चाहिए एक आउसरे अपनी परिवार की प्रगति को गधिमान करने के लिए पूरिवाक का शाध प्रतिपदा का शाध दस सितंबर को याने कल था जिन बुजुर्गों के मृत्यू प्रतिपदा को ही है उनका शाध उस दिन याने कल दस सितंबर को किया जाता है आज 11 सितंबर है दूतिया का शाध है जिन लोगों के मृत्यू दूतिया तिथी को हुई है उनका शाध हाज होता है 12 सितंबर याने कल तृतिया का शाध होगा जिन लोगों के मृत्यू तिथी में होती है त्रितिया तिथी में मरने वाले हमारे परिजनों के लिए हम शाध करते हैं त्रितिया का शाध तेरा सितंबर को होगा चतुर्थी का शाध चतुर्थी तिथी के दिन जिन परिजनों के मृत्य हुई है उस दिन उन लोगों का शाध किया जाएगा 14 सितंबर को पंचमी का शाद्ध होगा अविवाहित या पंचमी तिति के दिन जिन लोगों के मृत्य हुई उस दिन उन लोगों के शाद्ध किया जगा यानि 14 सितंबर को पंचमी का शाद्ध उन लोगों का भी होगा जो कि अविवाहित होते है पंद्र सितंबर शेष्टी का शाध्ध होगा इस बार शेष्टी तिति के दिन जिन लोगों के मृत्य हुए उनका इस दिन शाध्ध होना है सोला सितंबर को होगा सब्तमी का शाध्ध जो की सब्तमी के तिति के दिन मृत्ध हुए हमारे परिजनों के लिए होगा और 17 सितंबर को कोई शाध नहीं होगा ध्यान रखिये 17 सितंबर की तिथी को गोला लगा लेजी अपने कैलेंडर में शाध का दिन नहीं है 17 का 18 सितंबर को है अश्टमी तिथी का शाध जिन लोगों के मृत्यू अश्टमीतिति के दिन हुई है उनका इस दिन शाद है 19 सितमबर को नवमी का शाद है सुहागिन महिलाओं का विशेशुप से माताओं का शाद इस दिन किया जाता है इस कारण से इसको मात्री नवमी पक्ष भी कहते है 20 सितमबर दश्मी का शाद है दश्मीतिति के दिन जिन परिजनों ने दुनिया को अलविदा कहा था उनका शाद इस दिन होना है ये सारी बातों का आपको धान रखना है क्योंकि साल में एक ही बार आता है पित्रिपक्ष जो हमारे लिए आउसर होता है अपने परिजनों के प संदता प्राप्त करें जो हमारे लिए आशिरवात सुरूप होती है हमारे परवार की प्रगती सुख समृत्ती बढ़ जाती है चलता हूँ आप से अनुमती लेता हूँ जाते जाते कहूंगा पानी बचाइए सब को सिखाइए करते रहे ये काम बोलते रहे